Hello everyone, welcome to Shine Academy. तो आज के वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 10 का chapter 2, that is Polynomials. Class 10 का पॉलिनोमियल्स स्टार्ट करने से पहले अगर आपने क्लास 9 का पॉलिनोमियल्स अच्छे से नहीं पढ़ा है तो मैं बोलूँगा कि एक बार आप क्लास 9 का पॉलिनोमियल्स अच्छे से पढ़ लीजिए, तब जाके आपको class 10 का पॉलिनोमियल्स बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आएगा। क्लास 9 का पॉलिनोमियल्स अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लास 9 के पॉलिनोमियल की प्लेलिस्ट आ रही है, आप चाहें तो आप वहां से देख सकते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं class 10 का पॉलिनोमियल्स। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन से, और इंट्रोडक्शन में हमको क्लास 9 की कुछ टर्म्स का रिवीजन करना है। आप देखिए कि सबसे पहले वो हमको बता रहा है कि डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल किसे कहते थे। तो जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर होती थी उसको हम डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल कहते थे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये फोर एक्स प्लस टू है। अब अगर ये फोर एक्स प्लस टू है तो इसमें वेरिएबल कौन हुआ, x, और x की पावर कितनी है, 1। क्योंकि इस वाले पॉलिनोमियल में x की पावर हाईएस्ट 1 आ रही है, इसीलिए इस वाले पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी। तो ये 1 डिग्री का पॉलिनोमियल हुआ। इसी तरीके से अगर हम इस वाले की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये जो पॉलिनोमियल है वो y वेरिएबल में है, और y वेरिएबल में होने के साथ साथ यहाँ पर y का स्क्वायर आ रहा है, इसका मतलब हाईएस्ट पावर कितनी हो गई, 2। तो इसलिए इस वाले पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी हो चुकी है, 2। इसी तरीके से यहाँ पर आप बता सकते हैं कि यहाँ पर ये जो हाईएस्ट पावर है वो x की पावर 3 है, तो ये पॉलिनोमियल की डिग्री क्या हो जाएगी, 3। इसी तरीके से यहाँ पे 6 बताई गई है। कुल मिला के आपको देखना आना चाहिए कि डिग्री ऑफ अ पॉलिनोमियल कितनी होगी। फिर हमको बताया जा रहा है कि इस तरीके के जो एक्सप्रेशन है इनको पॉलिनोमियल ही नहीं बोला जाता। पॉलिनोमियल की डेफिनेशन क्या होती है ये हम क्लास 9th में अच्छे से कवर कर चुके हैं, मैं एक बार आपको बता देता हूँ। पॉलिनोमियल उसे कहते हैं जहां पर वेरिएबल की पावर, वेरिएबल की पावर किसमें होनी चाहिए, must be in, must be in whole number. Whole number यानी कि 0 1 2 3 इस तरीके से जो चलने वाले नंबर्स हैं उनको होल नंबर कहते हैं। तो अगर वेरिएबल की पावर होल नंबर होगी तभी हमारा जो एक्सप्रेशन है वो पॉलिनोमियल कहलाएगा, वरना वो पॉलिनोमियल नहीं कहलाएगा। आप देखिए कि यहाँ पे जो x है वो 1 अपॉन में चला गया है, इसीलिए ये एक्सप्रेशन पॉलिनोमियल नहीं कहला सकता। इसी तरीके से अगर इसकी बात करें तो यहाँ पे x की पावर वन बाय टू है, क्योंकि रूट को हम वन बाय टू लिखते हैं, क्योंकि वन बाय टू होल नंबर में नहीं आता है, one by two is a fraction, तो इसीलिए ये जो एक्सप्रेशन है वो भी पॉलिनोमियल नहीं है। इसी तरीके से ये एक्सप्रेशन भी पूरा 1 अपॉन में जा चुका है, तो ये भी पॉलिनोमियल नहीं कहलाएगा। आपको ये पॉइंट याद रखना है कि वेरिएबल की पावर अगर होल नंबर में होगी तभी जो एक्सप्रेशन है वो पॉलिनोमियल कहला सकता है। ये हम 9th क्लास में कवर कर चुके हैं। आगे हमको बताया जा रहा है कि ऐसे पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री 1 होती है उनको लीनियर पॉलिनोमियल कहा जाता है, ये हम क्लास 9 में पढ़ चुके हैं।
ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री टू होती है उनको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कहा जाता है, ये भी हम क्लास नाइन में पढ़ चुके हैं। इसी तरीके से ऐसे पॉलिनोमियल जिनकी डिग्री थ्री होती है उसको क्यूबिक पॉलिनोमियल कहा जाता है। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि पॉलिनोमियल कहते किसे हैं। तो पॉलिनोमियल दो शब्द से मिलके बना है, जिसमें पॉली का मतलब होता है वन और मैनी, तो पॉली को हम लिखते हैं मैनी, और नोमियल का मतलब होता है टर्म्स। तो ऐसा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें मैनी टर्म्स होती हैं उसको बोला जाता है पॉलिनोमियल। और यहाँ पे मैनी का मतलब वन या मोर देन वन भी हो सकता है, तो वन वाली टर्म भी हम पॉलिनोमियल में ही कंसिडर कर लेते हैं। नेक्स्ट हमको देखना है कि ये जो लीनियर पॉलिनोमियल है या फिर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है उनकी जनरल फॉर्म कैसी होती है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जनरल फॉर्म किसे कहते हैं। जनरल फॉर्म कहते हैं ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें हम अलग अलग कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू रखने से सारे पॉलिनोमियल्स ऑब्टेन कर सकें। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात करूं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, तो उसकी जनरल फॉर्म होती है a x square plus b x plus c. आप देखिए कि यहाँ पे ए, बी और c will be real numbers, यानी कि ए और बी और सी की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। और इसमें एक और कंडीशन क्या होगी कि a should not be equal to zero. ये एक इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो कि हमको पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों लिखते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ए आ रहा है एक्स स्क्वायर के साथ। अब अगर ए जीरो हो गया तो एक्स स्क्वायर की टर्म चले जाएगी, और अगर एक्स स्क्वायर की टर्म चले गई तो बचेगा सिर्फ b x plus c. B x plus c आप देख रहे हैं उसकी डिग्री हो जाएगी वन, पर अगर हमने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल लिया है तो डिग्री कितनी होनी चाहिए, डिग्री मस्ट बी टू। इसीलिए हम पहले ही बोल देते हैं कि a should not be equal to zero, जिससे कि डिग्री टू कैसी रहे, मेंटेन रहे। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको पता होना चाहिए कि a not equal to zero हम क्यों लिखते हैं। आप देखिए कि क्यूबिक पॉलिनोमियल के केस में भी हम लीडिंग कोफिशिएंट यानी कि a not equal to zero भी लिखेंगे। तो अभी ये जो आप देख रहे हैं a x square plus b x plus c, ये क्वाड्रेटिक की जनरल फॉर्म है। अब हम यहाँ पे ए, बी और सी की अलग अलग वैल्यूज डाल के, डिफरेंट वैल्यूज डाल के दुनिया की सारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ऑब्टेन कर सकते हैं। अब देखिए कि अगर मैं a इक्वल टू वन डाल दूं, b इक्वल टू टू डाल दूं और c इक्वल टू मान लीजिए टू डाल देता हूं, तो क्वाड्रेटिक क्या बनेगी, a की जगह वन डाला तो एक्स स्क्वायर, b की जगह टू डाला तो टू एक्स और c की जगह टू डाला तो टू। तो हमारे पास एक ये पॉलिनोमियल बन गया x square plus two x plus two. इसी तरीके से मैं चाहता तो a की जगह वन डाल सकता था, b की जगह माइनस थ्री डाल सकता था, c की जगह माइनस फाइव डाल सकता था, तो पॉलिनोमियल क्या बन जाता, x square minus three x minus five.
आप यहाँ पे देख रहे हैं कि a not equal to zero हमने बोला था, b और c के बारे में कुछ नहीं बोला, इसका मतलब b और c can be zero. अगर हम बात करें एक ऐसी क्वाड्रेटिक बनाए जिसमें हमने ले लिया a equal to two, b equal to zero और c equal to zero, तो क्वाड्रेटिक सिंपली बनने वाली है two x square plus zero plus zero, यानी कि सिंपली टू एक्स स्क्वायर। तो ये भी एक क्वाड्रेटिक है। इस तरीके से आपने सीखा कि जनरल फॉर्म किसे कहते हैं। जनरल फॉर्म कहते हैं कि कॉन्स्टेंट्स की अलग अलग वैल्यू डालने से दुनिया की सारी पॉलिनोमियल्स अगर ऑब्टेन कर ली जाए उस फैमिली के अंदर की, जैसे कि यहाँ पे क्वाड्रेटिक की जनरल फॉर्म ये थी, तो दुनिया की सारी क्वाड्रेटिक हम ए और बी और सी की अलग अलग वैल्यूज से ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ऐसी फॉर्म को ही जनरल फॉर्म कहा जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जनरल फॉर्म क्यूबिक पॉलिनोमियल की भी होगी, जो कि a x cube plus b x square plus c x plus d है। अब यहाँ पर हमने देखा कि a should not be equal to zero, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, वो मैं आपको बता चुका हूँ। और a, b, c और d की हम अलग अलग वैल्यूज डाल के दुनिया की सारी क्यूबिक पॉलिनोमियल्स ऑब्टेन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सीखा कि जनरल फॉर्म का कॉन्सेप्ट क्या होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे आप देखिए कि हमने इस पॉलिनोमियल को नाम दे दिया है पी एक्स, और हम x की जगह कोई सी भी वैल्यू अपने मन से पुट कर सकते हैं। जैसे इन्होंने x equal to two put किया है और हर जगह x की जगह क्या आ चुका है टू, और फिर उसको सॉल्व किया तो आंसर आ गया माइनस सिक्स। तो हम बोलेंगे कि p ऑफ टू कितना आ चुका है माइनस सिक्स। इसी तरीके से हमारा मन होता तो हम कुछ भी पुट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने p ऑफ थ्री निकाला होता, तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे कि p ऑफ एक्स कितना है, वो है x square minus three x minus four. अब p ऑफ थ्री यानी कि x की जगह सब जगह क्या डालना है थ्री, तो थ्री का square minus three into x की जगह थ्री माइनस फोर, तो ये कितना आ गया थ्री का square is nine, three into three is nine, और ये कितना आ गया माइनस फोर। तो यहाँ से हम बोल देंगे कि p ऑफ थ्री कितना आ चुका है, नाइन से नाइन कट गया, माइनस फोर। तो इस तरीके से आपको पॉलिनोमियल में वैल्यू पुट करना आना चाहिए और फिर उसको सॉल्व करके हमको आंसर भी निकालते आना चाहिए। आगे बोल रहा है कि इसी तरीके से अगर हम x की जगह जीरो पुट कर देंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस फोर आ जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर हम p ऑफ जीरो निकालने जाएंगे तो जीरो का square minus three into zero minus four आने वाला है। जीरो का square zero, three into zero is zero और माइनस फोर, तो p ऑफ जीरो कितना आ गया है माइनस फोर। तो इस तरीके से आप किसी भी नंबर की वैल्यू निकाल सकते हैं, x की जगह आपको वो नंबर पुट करना पड़ेगा। तो इसके लिए वो बोल रहा है कि किसी भी नंबर को अगर आप पुट करते हो तो उस नंबर से जो वैल्यू आती है उसको डिनोट किया जाता है p ऑफ के। यहाँ पे उसने हमको बताया कि अगर हम x की जगह पे k पुट करते हैं तो जो वैल्यू निकलेगी उसको सॉल्व करने के बाद हम बोलेंगे p of k। For example यहाँ पर आपने देखा कि x की जगह हमने क्या पुट किया था थ्री, तो p ऑफ थ्री जो आया वो माइनस फोर आया। इसी तरीके से x की जगह पे हमने जीरो पुट किया था तो p ऑफ जीरो आया। इसी तरीके से अगर हम x की जगह k पुट करेंगे तो जो वैल्यू आएगी उसको हम बोलेंगे p ऑफ k।
अब वो कितना भी आ सकता है वो हमको सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो अगर आपको ये पॉइंट समझ में आया है तो आगे हम देखते हैं कि Zero of a Polynomial किसे कहेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको समझ में आना चाहिए। Zero of a Polynomial x की ऐसी वैल्यू को कहेंगे जिससे p of k कितना आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए। X की ऐसी वैल्यू जिससे p of k कितना आ जाए, जीरो। तो ये आपको याद होना चाहिए कि Zero of a Polynomial किसे कहेंगे। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, ऐसी x की वैल्यू जिस पे p of k कितना आ जाए, जीरो आ जाए, यानी पॉलिनोमियल की वैल्यू आ जाए जीरो। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। तो आप देख रहे हैं कि मान लीजिए हमारे पास पॉलिनोमियल है p x is equal to two x plus three और हम इसका जीरो निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, जो भी पॉलिनोमियल है अगर उसके आप जीरो निकालना चाहते हो, for example p x is equal to two x plus three, हम इसके जीरो निकालना चाहते हैं, तो पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वेट करना पड़ेगा। तो p x equal to zero हम लिखेंगे, तो यहाँ से क्या आएगा, p x equal to zero लिखने की वजह से two x plus three equal to zero. अब हम इसको सॉल्व करेंगे x के लिए, तो ये आ जाएगा two x is equal to, ये जो थ्री है वो इधर जाएगा तो माइनस का थ्री, तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा, माइनस का थ्री बाय टू। अब ये जो x है आप इसको इधर पुट करके देख सकते हैं, आपके पास जो रिटर्न में आंसर आएगा वो जीरो के बराबर ही आएगा। इसका मतलब ये एक ऐसा x है जिसकी वजह से p of x कितना होने वाला है, जीरो, तो माइनस थ्री बाई टू इस वाले पॉलिनोमियल का जीरो कहलाएगा। तो यहाँ से उसने हमको बताया है कि Zero of a Polynomial क्या होता है और उसको निकाला कैसे जाता है। तो अगर हम बात करें लीनियर पॉलिनोमियल की, जो कि क्या होता है a x plus b, linear polynomial मतलब कि जिसकी डिग्री कितनी होगी वन। तो लीनियर पॉलिनोमियल की अगर बात करी जाए तो उसका जीरो कैसे निकालेंगे, आप बोलोगे कि ए एक्स प्लस बी क्या है लीनियर पॉलिनोमियल, जिसको हम पी एक्स बोल देते हैं, तो p x should be equal to zero, तो यहाँ से a x plus b should be equal to zero. तो अब a x is equal to कितना हो जाएगा, माइनस बी, और जब हम ए को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो वो मल्टीप्लाई से डिवाइड में आ जाएगा, तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, माइनस का बी बाय ए। आप देखिए कि यहाँ पे उसने हमको ये निकाल के बताया हुआ है। अब यहाँ से आप नोटिस कर सकते हैं कि x का कोफिशिएंट है a और b एक कांस्टेंट टर्म है, इसीलिए यहाँ पे हमने क्या लिख दिया है कि अपॉन में अगर a आ रहा है तो नीचे हमने लिख दिया कोफिशिएंट ऑफ a, और कांस्टेंट टर्म अगर ऊपर आ रही है तो हमने कांस्टेंट टर्म लिख दिया, और वो माइनस के साथ आ रही है इसलिए हमने माइनस लिख दिया। तो ये चीज आपको याद होनी चाहिए कि लीनियर पॉलिनोमियल का एक जीरो होता है जिसकी वैल्यू कितनी आती है, माइनस बी अपॉन ए, और वो कैसे आती है ये मैंने आपको करके दिखा दिया है। और माइनस बी अपॉन ए को हम क्या लिख सकते हैं, कांस्टेंट टर्म माइनस की और अपॉन में कोफिशिएंट ऑफ एक्स।
तो इस तरीके से आपने देखा कि zero of a linear polynomial किस तरीके से निकालते हैं। अब यहाँ पर वो हमसे कुछ पूछना चाह रहा है कि zero of a linear polynomial is related to its coefficients, मतलब कि जो लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो था वो कितना आया, माइनस बी अपॉन ए, और ए और बी पे लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो डिपेंड किया, ये बात बिल्कुल सही है। तो वो आगे पूछ रहा है कि क्या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल या क्यूबिक पॉलिनोमियल्स में भी ऐसा रिलेशन हमको देखने मिलेगा, यानी कि अगर हमको किसी पॉलिनोमियल्स के कोफिशिएंट के बारे में मालूम है तो क्या हम उसके जीरोस के कोई रिलेशन निकाल सकते हैं। तो इस चैप्टर में हमको इसी चीज़ की स्टडी करनी है, जिसमें हम आगे देखेंगे कि कैसे कोफिशिएंट्स और जीरोस के बीच में क्या रिलेशन होता है। पर उससे पहले हम देखते हैं कि जीरोस का ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या होता है। तो Geometrical Meaning of zeroes में सबसे पहले हमको देखना है लीनियर पॉलिनोमियल, जो कि होता है ए एक्स प्लस बी। मैं आपको बता चुका हूं कि यहाँ पे ए इक्वल टू जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो फिर लीनियर पॉलिनोमियल नहीं रहेगा। अब हम पहले पढ़ चुके हैं कि लीनियर पॉलिनोमियल का ग्राफ हमेशा कैसा होता है, स्ट्रेट लाइन होता है। तो इसलिए उसने एक एग्जांपल लिया है y equal to two x plus three. Graph plot कैसे करते हैं, तो आप देख सकते हैं एक x लिखते हैं एक y लिखते हैं। अब x हमने माइनस टू पुट किया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि y इक्वल टू कितना है, टू एक्स प्लस थ्री। तो यहाँ पे x की जगह कितना डालेंगे, माइनस टू। जैसे ही यहाँ पे हमने x की जगह माइनस टू डाला तो टू इंटू माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस फोर और plus three, minus four plus three कितना आ गया है, माइनस वन। इसी तरीके से एक बार हमने x की जगह टू डाला तो यहाँ पे टू इंटू टू कितना आ जाएगा, प्लस का फोर और प्लस का फोर और प्लस का थ्री इज प्लस का सेवन। स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बनाने के लिए आपको सिर्फ दो पॉइंट्स की ही ज़रूरत रहती है। अगर आप दो पॉइंट्स फाइंड कर लेंगे तो आपकी स्ट्रेट लाइन बन जाएगी। तो इस तरीके से हमारे पास दो पॉइंट्स आ चुके हैं, जिसमें एक है minus two comma minus one और एक है टू कॉमा सेवन। अब आप देख सकते हैं कि हमने इन वाले पॉइंट्स को यहाँ पर प्लॉट कर लिया है। ये हमारे पास टू कॉमा सेवन और minus two comma minus one जो कि हमारे पास इधर प्लॉट किया हुआ है। तो हमने इन दोनों पॉइंट्स को प्लॉट करने के बाद इनको ज्वाइन कर दिया है, तो हमारे पास स्ट्रेट लाइन आ चुकी है जो कि y equal to two x plus three का ग्राफ है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो स्ट्रेट लाइन है वो माइनस टू और माइनस वन के बीच से क्रॉस करते हुए जा रही है। इसका मतलब ये जो पॉइंट है वो कितना हो जाएगा, minus three by two comma zero. क्योंकि ये पॉइंट एक्स एक्सिस पर है इसीलिए वाई कोऑर्डिनेट कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब minus three by two comma zero इसका क्या मतलब निकल रहा है, इसका मतलब है कि अगर हम x equal to minus three by two put कर रहे हैं तो y कितना आ जा रहा है, जीरो आ जा रहा है। और इसी को हम अपना क्या बोलते हैं, zero of the polynomial. Zero of the polynomial में हमने पढ़ा था कि ऐसी x की वैल्यू जिससे p ऑफ x या फिर y किसके बराबर आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि minus three by two is the zero of linear polynomial, linear polynomial y is equal to two x plus three. हम चाहते तो इसको डायरेक्टली भी निकाल सकते थे, हम लिखते हैं कि two x plus three should be equal to zero और यहाँ से x बराबर कितना आ जाता, माइनस थ्री बाय टू। तो यही जो चीज़ है वो हमको यहाँ पे बताना चाह रहा है कि ज्योमेट्रिकल मीनिंग क्या हुआ इस चीज़ का, कि ऐसा पॉइंट जहाँ पर हमारा ग्राफ एक्स एक्सिस को कट कर जाए वो पॉइंट हमारा क्या कहलाएगा, Zero of the polynomial. इसीलिए ये जो पॉइंट है वो क्या है, Zero of the polynomial, क्योंकि यहाँ पे ये जो लाइन है वो एक्स एक्सिस को कट कर रही है। आप देख सकते हैं कि जो मैं वो आपको बता रहा हूँ वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि the zero of the polynomial two x plus three is the x coordinate of the point where the graph of two x plus three intersects the x axis. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको अच्छे से आना चाहिए। आगे वो हमको एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा है कि अगर हमारे पास कोई भी एक लीनियर पॉलिनोमियल है ए एक्स प्लस बी, तो उसका जो ग्राफ होगा वो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन आएगा और वो जो स्ट्रेट लाइन आएगी वो हमेशा इंटरसेक्ट कर जाएगी minus b upon a comma zero पर। यानी कि हमारा जो लीनियर पॉलिनोमियल है उसका एक जीरो फिक्स रहता है जो कि होता है x equal to minus b upon a. तो ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं और वो हमको यहाँ पर अलग से भी बता रहा है। अब हम आगे देखते हैं कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में जो जीरोस हैं उनका ज्योमेट्रिकल मीनिंग किस तरीके से होता है। इसके लिए उसने हमको दिया है कि x square minus three x minus four एक हमारे पास क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो हमने सबसे पहले क्या किया कि इसको y के इक्वल मान लिया। अब हम सबसे पहले इसका ग्राफ बनाते हैं और यहाँ पे हमको बताया गया है कि क्यूबिक और क्वाड्रेटिक का ग्राफ टेंथ क्लास के सिलेबस में नहीं है, इसीलिए ये जो ग्राफ है वो आपको डायरेक्ट बना के दिया गया है। ग्राफ कुछ इस तरीके से बनाया है, y की value x square minus three x minus four ली गई है और x की वैल्यू हम अपनी मर्जी से पुट कर रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बार x की वैल्यू माइनस टू पुट करी गई, तो यहाँ पे आप माइनस टू पुट करेंगे तो y कितना आ गया है, सिक्स आ गया है। एक वैल्यू मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास y इक्वल टू कितना है, x square minus three x minus four, और हम x की जगह कितना पुट कर रहे हैं, माइनस का टू, तो y कितना आने वाला है, माइनस के टू का square minus three into minus two minus four, minus का टू का स्क्वायर होता है plus four, minus three into minus two, minus minus हो जाएगा प्लस, और मल्टीप्लाई में है तो थ्री टू ज़ार सिक्स, तो प्लस सिक्स, और ये कितना आ गया माइनस फोर, माइनस फोर से प्लस फोर कट गया है तो y इक्वल टू कितना आ गया है सिक्स, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं आ भी रहा है। इसी तरीके से माइनस वन डाल रहे हैं तो जीरो आ रहा है, जीरो डाल रहे हैं तो माइनस फोर आ रहा है, और ये पूरी लिस्ट हमारे पास तैयार है। अब हमको इन पॉइंट्स को प्लॉट कर लेना है जिसकी मदद से हमारा ग्राफ बन जाएगा। आपको यहाँ पर एक चीज़ पता होनी चाहिए कि किसी भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जो ग्राफ होता है वो एक पैराबोला होता है। पैराबोला का मतलब क्या है, या तो यू शेप का होगा इस तरीके से या फिर इस शेप का होगा। ये वाला शेप कब आता है, जब ए की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो हो, और ये वाला शेप कब आता है, जब ए की वैल्यू लेस देन जीरो हो। ए कौन सा ए, A x square plus b x plus c, जो कि क्वाड्रेटिक की जनरल फॉर्म थी, इसमें जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है इसको बोलते हैं ए। अगर ये ए पॉजिटिव है तो पैराबोला ऐसा बनेगा, यानी कि क्वाड्रेटिक का ग्राफ ऐसा बनेगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वन, इसीलिए ये जो ग्राफ है वो इस तरीके का दिख रहा है क्योंकि वन जो होता है वो पॉजिटिव होता है। और अगर यहाँ पे माइनस वन होता है तो ये ग्राफ उल्टा हो जाता और वो नीचे की तरफ जाता। ये जो बात है वो यहाँ पे बताई गई है, आप यहाँ से एक बार पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए कि अभी अभी हमने पढ़ा था कि ऐसी x की वैल्यूज जिससे पॉलिनोमियल जीरो हो जाए उन x की वैल्यूज को जीरो ऑफ द polynomial कहा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो ग्राफ है वो x एक्सिस को दो बार कट कर रहा है, एक बार तो इधर और एक बार इधर। तो ये दोनों ही पॉइंट्स हमारे क्या कहलाएंगे, जीरो ऑफ द polynomial, क्योंकि इन वैल्यूज पे आप देख सकते हैं कि y की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो। और यहाँ से आपने देखा कि क्वाड्रेटिक के कितने रूट्स मिल रहे हैं हमको, दो रूट मिल रहे हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि क्वाड्रेटिक की डिग्री कितनी होती है, दो, तो इसके लिए हमको उसके दो रूट्स मिल गए हैं। पिछले केस में आपने देखा था कि हमारे पास लीनियर पॉलिनोमियल था और लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी होती है, वन, और उस केस में हमको एक जीरो मिल भी रहा था। तो क्या ये रिलेशन हमेशा ट्रू होगा कि जितनी हमारे पास डिग्री है क्या उतने ही हमको जीरोस मिलने वाले हैं? तो इसका आंसर है ऐसा हमेशा ट्रू नहीं होता। अब हम आगे देखते हैं कि क्वाड्रेटिक के और कौन से केस बनते हैं। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि क्वाड्रेटिक के तीन केस हम देखने वाले हैं, जिसमें कि पहले केस में हमारा जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को दो अलग अलग पॉइंट्स पे कट कर रहा है, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, एक यहाँ पर। इस वाले केस में ए पॉजिटिव है क्योंकि ये स्माइलिंग पैराबोला है, और इस वाले केस में ए निगेटिव है क्योंकि ये सैड फेस वाला पैराबोला है। तो यहाँ पर तो आपने देखा कि नंबर ऑफ रूट्स या फिर नंबर ऑफ जीरोस कितने मिले हमको, दो मिले दोनों ही केस में। बट ये वाला केस भी पॉसिबल होता है जिसमें क्वाड्रेटिक एक ही पॉइंट को टच करते हुए उसका ग्राफ निकल रहा है। इसी तरीके से यहाँ पर भी एक ही पॉइंट पर टच करते हुए निकल रहा है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ जीरोस या फिर नंबर ऑफ रूट्स कितने हुए, वन। केस थ्री कौन सा होता है? केस थ्री होता है कि जब क्वाड्रेटिक एक्स एक्सिस को टच ही ना करे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी रूट नहीं मिल रहा है क्योंकि इस वाले क्वाड्रेटिक ने एक्स एक्सिस को कहीं पर भी नहीं काटा है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ रूट कितने हो जाएंगे, जीरो। तो यहाँ से आपने क्या सीखा कि डिग्री अगर दो है तो रूट दो भी हो सकते हैं, एक भी हो सकता है और जीरो भी हो सकते हैं। तो इसके लिए हम जनरल फॉर्म में क्या कहते हैं कि अगर डिग्री हमारे पास n की है तो रूट्स मैक्सिमम केस में n हो सकते हैं या फिर n से कम हो सकते हैं। तो इसको क्या बोला जाता है? तो जब भी कोई चीज एक लिमिट तक पहुंच सकती है उस समय जो वर्ड इस्तेमाल होता है उसको हम बोलते हैं एट मोस्ट। एट मोस्ट का मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा। तो अगर मैं बोलता हूं कि हमारे पास एक पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री n है तो उसके एट मोस्ट n रूट हो सकते हैं। इसका क्या मतलब है कि अगर हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो आप जानते हैं कि क्यूबिक की डिग्री कितनी हो जाएगी, थ्री। तो इस केस में उसके रूट्स कितने हो जाएंगे? तो आप बोलोगे कि जितनी डिग्री होती है एट मोस्ट उतने ही रूट्स होते हैं। तो हम बोलेंगे कि क्यूबिक के केस में एट मोस्ट थ्री रूट होंगे, यानी कि क्यूबिक के तीन रूट से ज़्यादा नहीं हो सकते। अब एट मोस्ट का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो ऐसा हमेशा नहीं होगा कि क्वाड्रेटिक के तीन ही रूट होंगे। किसी किसी केस में क्वाड्रेटिक के दो रूट भी हो सकते हैं, किसी किसी केस में क्वाड्रेटिक का एक रूट भी हो सकता है। आगे आप पढ़ोगे कि क्वाड्रेटिक के जीरो रूट कभी भी नहीं होते, यानी कि क्वाड्रेटिक में कोई भी केस ऐसा नहीं बनता है जब एक भी रूट पॉसिबल ना हो। ये सब आगे की बातें हैं। कुल मिला के आपको इस वाले पॉइंट पे ध्यान देना है कि अगर डिग्री n है तो एटमोस्ट n रूट पॉसिबल होते हैं। इसी केस को एनसीईआरटी ने भी हमको क्यूबिक की मदद से दिखाया है। आइए अब हम उसको देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारे पास क्यूबिक दी गई है x cube minus four x. आप देख सकते हैं क्योंकि एक्स क्यूब है तो एक्स की पावर थ्री हो गया, इसीलिए डिग्री कितनी हो गई three. X cube minus four x का जो ग्राफ है वो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बनाया हुआ है, और यहाँ से आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि ये जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को तीन अलग अलग पॉइंट्स पे कट करते हुए जा रहा है। तो इस केस में हम क्या बोल सकते हैं कि नंबर ऑफ रूट्स कितने हैं, थ्री। अब हम नेक्स्ट केस देखते हैं। एक हमारे पास ये ग्राफ है y equal to x cube का। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ही जगह पे ये जो ग्राफ है वो कट करते हुए जा रहा है एक्स एक्सिस को, इसका मतलब नंबर ऑफ रूट कितने हैं वन। और इस ग्राफ में आप देख सकते हैं कि एक यहाँ पे टच हो रहा है और एक यहाँ पे कट हो रहा है, तो नंबर ऑफ रूट्स कितने हैं दो। तो अभी आपने देखा कि क्यूबिक के केस में नंबर ऑफ रूट्स तीन भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, एक भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि वो क्यूबिक पॉलिनोमियल कौन सा है। तो आपको ये पॉइंट ध्यान में रखना है। तो अभी हमने सीखा कि अगर डिग्री n होती है तो number of roots maximum n हो सकते हैं। इसके अलावा जहां पर हमारा ग्राफ एक्स एक्सिस को कट करेगा वो पॉइंट हमारा जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल कहलाएगा। तो अब हम इसके एग्जाम्पल्स में आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल में आगे बढ़ने से पहले जो रिमार्क मैं आपको बता रहा था वो एनसीईआरटी ने यहाँ पर बताया है। इसको वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना आप, और इसको आपको अच्छे से आना ही चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है।
अब सबसे पहले हम एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एग्जाम्पल वन में बोल रहा है कि इन ग्राफ्स में हमको बताना है कि नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं। तो कुछ नहीं बताना, सिंपल सी बात है कि अगर जितनी जगह पे वो एक्स एक्सिस को ग्राफ कट करेगा उतने ही जीरो होंगे। तो यहाँ पे कितनी जगह कट कर रहा है, एक जगह, तो नंबर ऑफ जीरो कितने हो गए, वन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो जगह कट कर रहा है, इसीलिए नंबर ऑफ जीरोस कितने हो गए, दो। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, तो नंबर ऑफ जीरोस हो गए तीन। इसी तरीके से यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बट आपको याद क्या रखना है कि सिर्फ एक्स एक्सिस से हमको कट वाला पॉइंट देखना है, वाई एक्सिस से हमको कोई मतलब नहीं है। तो इसीलिए नंबर ऑफ पॉइंट कितने होंगे, वन, और ये कितना हो जाएगा, वन जीरो होंगे। और एक और बात ये है कि ये एक स्ट्रेट लाइन है और हम पहले पढ़ चुके हैं कि स्ट्रेट लाइन यानी कि लीनियर का ये ग्राफ है और लीनियर पॉलिनोमियल के हमेशा एक जीरो ही होता है। इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक ही जगह टच हो रहा है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, वन। यहाँ पर एक यहाँ पर हो रहा है, एक यहाँ पर हो रहा है, एक यहाँ पर हो रहा है और एक यहाँ पे, यहाँ पे चार जगह टच हो रहा है, इसीलिए नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, चार। तो इस तरीके से एग्जाम्पल नंबर वन हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं exercise 2.1 की तरफ। exercise 2.1 के क्वेश्चन नंबर वन में भी हमको सिंपल यही बताना है कि नंबर ऑफ जीरोस इस ग्राफ में कितने हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो ग्राफ है वो एक्स एक्सिस को कहीं भी टच कर ही नहीं रहा है, वाई एक्सिस से तो हमको कोई मतलब ही नहीं होता। तो ये ग्राफ अगर एक्स एक्सिस को कभी भी टच नहीं करने वाला है क्योंकि ये पैरेलल है एक्स एक्सिस के, तो नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, जीरो, कोई जीरो नहीं है यहाँ पर। इसी तरीके से अगर यहाँ की बात करें तो हमको एक्स एक्सिस से कट देखना होता है, ना कि वाई एक्सिस से। तो क्योंकि ये एक जगह कट कर रहा है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने हो गए, वन। यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोस हो गए वन, टू और थ्री। यहाँ पर नंबर ऑफ जीरोस हो चुके हैं टू। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, और यहाँ पे एक, एक इस वाले पॉइंट को हम गिनेंगे क्योंकि वो टच करते हुए जा रहा है, और एक इस वाले को गिनेंगे क्योंकि ये भी टच करते हुए जा रहा है, तो यहाँ पे हो जाएंगे नंबर ऑफ जीरोस थ्री। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन हुआ और exercise 2.1 कंप्लीट है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी। इस एक्सरसाइज में थ्योरी बहुत ज़्यादा थी और एक्सरसाइज के क्वेश्चन बहुत कम थे। अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम एक्सरसाइज 2.2 सॉल्व करेंगे।
तो वीडियो कैसा लगा आप COMMENT करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है और आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को LIKE कर दीजिए और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। अगर आप कुछ बात करना चाहते हैं या फिर आपके कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आ रही होगी। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।